Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी करवा चौथ की पूजा विधि। फ्रेंड्स, करवा चौथ की आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। जिस जगह पर भी हमें करवा चौथ की पूजा करनी है उस जगह पर हमें चावल के ऐपन से चौक बनाना है। उसके ऊपर हमने चौकी रख ली है। चौकी पर हमने लाल कपड़ा बिछाया हुआ है करवा चौथ की पूजा के लिए। इसके बाद हम करवा चौथ माता की एक फ़ोटो ले लेंगे और यदि आपके पास करवा चौथ माता का कैलेंडर है तो आप उससे भी पूजा कर सकते हैं, वो भी नहीं है तो आप दीपाल पर करवा चौथ माता बनाकर भी पूजा कर सकते हैं। इस फोटो में सभी हैं, गणेश भगवान भी हैं, पूरा शिव परिवार है, सूरज चंद्रमा भी हैं, सात भाई भी हैं। तो आपको अलग से गणेश जी की मूर्ति रखने की भी ज़रूरत नहीं है। इसके बाद आप गेहूं का या फिर चावल का आसन देकर गौरी माता को भी विराजमान कर लेंगे। यहाँ पर हमने ये गौरी माता मिट्टी से बनाई हुई है। करवा चौथ की पूजा में इनकी पूजा विशेष मानी जाती है। इसके बाद हम चंद्रमा को अर्घ्य देने के लिए एक करवा तैयार कर लेंगे। ये करवा आप पीतल का, मिट्टी का भी ले सकते हैं, तांबे का भी ले सकते हैं। इस पर मैंने चावल के अपन से टिक्की लगाई है और रोली से टिक्की लगाई है। इसके बाद हम करवा को कंठ तक शुद्ध जल से भर लेंगे। शुद्ध जल से भरने के बाद हम इसमें डालेंगे रोली, चावल, गेहूं। यदि आपके पास गेहूं है, चावल हैं तो इन दोनों में से कोई एक चीज़ भी डाल सकते हैं, दोनों भी डाल सकते हैं। एक बताशा डालेंगे, बताशा नहीं है तो आप मिश्री भी डाल सकते हैं, शक्कर भी डाल सकते हैं। फिर इसको हम पीतल की कटोरी से ढाँक देंगे। कटोरी में हम थोड़े से गेहूं डालेंगे और इसके ऊपर हम एक घी का दीपक रखेंगे और जब हम चंद्रमा की पूजा करेंगे तब इस दीपक को प्रज्वलित करेंगे। और करवा माता की आरती करने के लिए हम गेहूं के आसन पर एक और दीपक को विराजमान कर लेंगे। पूजा शुरू करने से पहले हम दीप प्रज्वलित करेंगे, धूप बत्ती जलाएंगे और भगवान को धूप दीप दिखाएंगे। इसके बाद सबसे पहले हम गौरी माता के महावर लगाएंगे। फ्रेंड्स, गौरी माता यानी कि पार्वती माता ही करवा माता का रूप है, कोई अलग नहीं है करवा माता। करवा चौथ की पूजा में मिट्टी की गौरी माता या फिर गोबर की गौरी माता जरूर से बनाई जाती हैं। यहाँ पर हमने रोली से और अच्छत से गौरी माता का पूजन कर दिया है, फूल भी अर्पित कर दिया है। इसके बाद वस्त्रूपी कलावा अर्पित कर देंगे। वस्त्रूपी कलावा हम करवा के कंठ पर भी बांध देंगे। इसके बाद चंदन से हम गणेश भगवान का पूजन करेंगे, भोलेनाथ का, कार्तिकेय जी का, नंदी बाबा का पूजन करेंगे और रोली से हम करवा माता का, पार्वती माता का पूजन करेंगे और सभी देवी देवता जो बने हैं हमारे कैलेंडर में उन सभी का पूजन करेंगे। सात भाई बने हैं उनका भी पूजन करेंगे रोली से। और फिर इसके बाद हम सभी भगवान को अक्षत अर्पित करेंगे। इसके बाद हम करवा माता की फ़ोटो को एक वस्त्र रूपी कलावा अर्पित करेंगे और लाल चुनरी अर्पित करेंगे। यदि आपके पास चुनरी नहीं है तो आप बिना चुनरी के भी पूजा कर सकते हैं।
इसके बाद हम करवा भरेंगे। यहाँ पर हमने दो करवा लिए हैं। करवे में हम चिड़वा भरेंगे, बताशा भरेंगे और कुछ मिठाई भरेंगे। किसी किसी के यहाँ ड्राई फ्रूट्स भरे जाते हैं, किसी के यहाँ पूड़ी पटुआ या गुलगुला भरे जाते हैं। आपने पहली साल जो भी भरा है आप वो ही हमेशा भरिए। ठीक इसी तरह से हम दूसरा करवा भी भर लेंगे। फ्रेंड्स, किसी किसी के यहाँ एक करवे से भी पूजा की जाती है और किसी किसी के यहाँ दो करवे से भी पूजा की जाती है। फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने दो करवे इसलिए रखे हैं, यदि आप अकेले पूजा कर रहे हैं तो आपको दो करवे रखनी है, क्योंकि एक करवा हम अपना मानेंगे और दूसरा करवा हम पार्वती माता का मानेंगे। उसी से हमें पार्वती माता के करवे से ही अपना करवा फेरना है। और यदि आप अपनी दौरानी या फिर जेठानी की साथ पूजा करते हैं तो आप अपनी पूजा में एक करवा रखेंगे, एक करवा अपनी देवरानी या फिर आपकी जेठानी का होगा, आप उसे भी करवा फेर सकते हैं। इसके बाद हम दोनों कटोरी में थोड़े थोड़े गेहूं रखेंगे और इसके ऊपर हम एक एक घी का दीपक रखेंगे। इसके बाद हम दोनों करवों में पीली सींकें लगा देंगे। इनको सरगी भी बोला जाता है। ये पीली सींकें आप पाँच, सात या फिर चार भी लगा सकते हैं। फ्रेंड्स, करवा फेरने की परंपरा भी सभी के यहाँ नहीं होती है, किसी के यहाँ होती है, किसी के यहाँ नहीं भी होती है, तो एक करवे से भी पूजा करी जा सकती है। इसके बाद हम रोली से और अच्छे से करवे का पूजन कर देंगे, फूल अर्पित कर देंगे। और जो हमने चंद्रमा को अर्घ्य देने के लिए करवा तैयार किया है उसका भी हम रोली से अच्छे से पूजन कर देंगे, फूल अर्पित कर देंगे। और जो करवा माता की फ़ोटो है उनको भी हम फूल अर्पित कर देंगे, सभी देवी देवताओं को फूल अर्पित करेंगे। और जो हमने दीपक जला के रखा है आरती के लिए, हम उसका भी पूजन कर देंगे रोली अच्छे से और फूल अर्पित कर देंगे। इसके बाद हम करवा माता को सुहाग की सामग्री अर्पित करेंगे। सुहाग की सामग्री में आप पाँच या सात चीज़ें भी ले सकते हैं। इसके बाद हम चिड़वे का, बर्फ़ी का, बताशे का और फल का भोग लगाएंगे। और आपके यहाँ जो भी पकवान बनते हैं करवा चौथ की पूजा में, आप उनका भी करवा माता को भोग लगा सकते हैं। इसके बाद हम गौरी माता को सात बार या फिर पांच बार सिंदूर दान करेंगे। और जब हमारी संपूर्ण पूजा हो जाएगी, ऊपर चंद्रमा की पूजा भी हो जाएगी, उसके बाद हम माता से सुहाग लेंगे। इसके बाद हम करवा बदलेंगे। ये करवा हमने अपना माना है, दूसरा करवा हमने पार्वती माता का माना है। जब हम करवा बदलेंगे तो पार्वती माता का करवा हमारे करवे की जगह आ जाएगा और हमारा करवा पार्वती माता के करवे की जगह आ जाएगा। इस तरह से हम हाथों को क्रॉस करके पार्वती माता का करवा अपने करवे की जगह रखेंगे और अपना करवा पार्वती माता जी के करवे की जगह रखेंगे। इस तरह से हमें पांच बार प्रक्रिया करनी है और ध्यान रहे करवा आपस में टकराना नहीं चाहिए।
ऐसा कहा जाता है जब करवे आपस में टकरा जाते हैं तो परिवार में बेवजह की झगड़े होने लगते हैं, कलह होने लगती है। इसलिए आप इस बात का विशेष तौर पर ध्यान रखें कि करवे आपस में टकराने नहीं चाहिए। तो देखा फ्रेंड्स आपने कि करवे किस तरह से बदले जाते हैं। इस तरह से पार्वती माता का करवा हमारी जगह आ गया है और हमारा करवा पार्वती माता के करवे की जगह आ गया है। इसके बाद हम आरती करेंगे। सबसे पहले हम गणेश भगवान की आरती करेंगे, उसके बाद हम करवा माता की आरती करेंगे। आरती करने के बाद हम जल से दीपक की आचमनी करेंगे। फिर हम सबसे पहले भगवान को आरती देंगे और फिर सब परिवार आरती ग्रहण करेंगे। इसके बाद हाथ में गेहूं के दाने और फूल लेकर करवा चौथ व्रत की कथा पढ़ेंगे या फिर सुनेंगे। फ्रेंड्स, करवा चौथ की व्रत कथा का वीडियो भी आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगा और चंद्रमा को अर्घ कैसे दिया जाता है करवा चौथ पर, ये भी वीडियो मैं अपलोड कर दूंगी। लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, वहां जाकर आप चेक कर सकते हैं। अब हमारी कथा भी पूर्ण हो चुकी है। जो हमने गेहूं और हाथ में फूल लिए हैं वो हम माता के चरणों में समर्पित कर देंगे। फ्रेंड्स, करवा चौथ की पूजा करने के बाद और चंद्रमा की पूजा करने के बाद हम माता गौरी से सुहाग लेंगे। इस तरह से हम हाथ में साड़ी का पल्लू ले लेंगे और अपनी राइट हैंड की रिंग फिंगर से लेफ्ट हैंड की रिंग फिंगर से अपनी मांग में भर लेंगे। पूजा करने के बाद जो हमने सास का बाना निकाला है उसी पर हम माता पार्वती का करवा रखकर अपनी सासू माँ को पैर छू कर दे देंगे। यदि आपकी सासू माँ नहीं है तो आप अपनी जिठानी को दे सकते हैं, ननद को दे सकते हैं या फिर किसी सुहागिन महिला को दे सकते हैं। फ्रेंड्स, यदि आपको वीडियो ज़रा सा भी यूजफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, जिससे हमारे आने वाले लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय श्री राधे राधे।